दोस्तों बीआरसी की तरफ से बहुत ही बड़ी आप लोगों के लिए यहाँ पे खुशखबरी आ रही है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों Bhabha atomic research centre Mysuru में आई हुई वैकेंसी के बारे में, जहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के फ्रेशर्स कैंडिडेट जो हैं 12th के, ITI के, 10th के, बीटेक then Diploma के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है कैट वन कैट टू दोनों के लिए जो है वैकेंसी आई है। इसके रिगार्डिंग डिटेल में इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पे आपको बताएंगे। तो वीडियो पसंद है जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। इसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी एग्जामिनेशन पैटर्न का वीडियो बना रखा है, आप जो है उसको देख सकते हैं। पूरा सिलेबस हमने डिस्कस किया है कैट वन का, कैट टू का, प्लांट ऑपरेटर का। तो आप जो है सारे वीडियोस हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से आपको एग्जामिनेशन प्लेलिस्ट होगा, उसमें आप जाओगे तो आपको वहाँ से इसकी इन्फॉर्मेशन किस प्रकार का एग्जाम होता है आपको वहाँ से मिल जाएगा। Detail syllabus, topic wise syllabus भी वहाँ पे अपलोड है। सो दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में आई हुई वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों ये जो फॉर्म है आपका स्टार्ट होगा 4 जनवरी 2021 में और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है 22 जनवरी 2021 रखी गई है। Then दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम कैट वन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे कैट वन के लिए कितनी पोस्ट है, तो यहाँ पे अगर दोस्तों बात की जाए कैट वन के लिए तो यहाँ पे केमिस्ट्री यानी कि बी एस सी इन केमिस्ट्री के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। केमिकल, Diploma इन केमिकल, और यहाँ पे बात किया जाए कौन कौन से कैंडिडेट जो हैं फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, तो मैकेनिकल यहाँ पे एलिजिबल है, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंटेशन। तो ये देख सकते हो आप दोस्तों, यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे 60 परसेंटेज जो है मिनिमम रिक्वायरमेंट है। और यहाँ पे ये सारी ब्रांच हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन में, ये सारी ब्रांच जो यहाँ पे एलिजिबल है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे कैट वन के लिए 11 है। और यहाँ पे जो है दोस्तों इनिशियली आपका ट्रेनिंग रहेगा, ट्रेनिंग के बाद जो है आपको परमानेंट कर जाएगा। तो आपके जो salary है वो यहाँ पे जो बेसिक पे होगा चवालीस हज़ार पाँच सौ यहाँ पे आपका बेसिक पे हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे बहुत सा कन्फ्यूजन होता है जो Diploma वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए, तो मैं यहाँ पे आपका कन्फ्यूजन जो है दूर कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए, अगर आपने लेटरल एंट्री Diploma कर रखा है तो भी जो है आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर आपने 12th के बाद Diploma कर रखा है इन ब्रांच में तो भी जो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। ऐसा दोस्तों बीआरसी में चाहे आप कोई सी बीआरसी की वैकेंसी लीजिए उसमें जो है एलिजिबल है। एनपीसीआर की वैकेंसी में जो है लेटरल एंट्री जो 12th के बाद होता है वो एलिजिबल नहीं होता है, यहाँ पर दोस्तों एलिजिबल है। अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, एज लिमिट जो है अठारह से लेकर चौबीस साल रखी गई है। Then दोस्तों यहाँ पे अगर देखा जाए सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में तो इसका डिटेल सिलेबस का हमने जो सिलेक्शन प्रोसीजर है ऑलरेडी आपको हमारे चैनल में मिल जाएगा। टॉपिक वाइज जो है हमने यहाँ पे डिस्कस रखा है, मैकेनिकल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए, इलेक्ट्रॉनिक के लिए और फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए आने वाले दिनों में हम जो अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, पहला जो स्क्रीन टेस्ट होगा उसमें 40 क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे और लेवल जो है दोस्तों मैं आपको वो वीडियो आप रिकमेंड करता हूँ, आप उस वीडियो को जरूर देखिए, बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। और then दोस्तों यहाँ पे इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू बेसिस जो है आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा।
देन दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे जॉब लोकेशन जो है आपका मैसूरू होने वाला है। देन दोस्तों यहाँ पे चौवालीस हज़ार नौ सौ जो है आपका जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तब आपको यहाँ पे मिलेगा। देन दोस्तों इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे जो ट्रेनिंग होगा आपका दो साल का यहाँ पे रखा गया है। पहले साल जो है आपको सोलह हज़ार और दूसरे साल जो है अठारह हज़ार आपको यहाँ पे सैलरी एज ए स्टाइपेंड मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों कैट टू कैटेगरी के लिए। तो देखिए दोस्तों कैट टू कैटेगरी के लिए यहाँ पे जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है छत्तीस आई हुई है। जहाँ पे दोस्तों बात की जाए जो केमिकल प्लांट ऑपरेटर है, जिसमें 12th के कैंडिडेट जो हैं साइंस वाले यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स वाले जो कैंडिडेट जो है यहाँ पे एलिजिबल हैं, तो यहाँ पे उनके लिए आठ सीट आई हुई है। फिटर जहाँ पे ITI फिटर के कैंडिडेट के लिए चौदह सीट, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स के लिए पाँच सीट, तीन सीट जो है इलेक्ट्रिकल के लिए, एक सीट जो है कारपेंटर के लिए, ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए एक सीट, दो सीट जो है यहाँ पे मैकेनिकल के लिए, मैसन के लिए दो सीट यहाँ पे रखी गई है। यहाँ पे अठारह से लेकर बाईस साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों इसके रिगार्डिंग भी आपको हमारे चैनल में वीडियोस जो है मिल जाएगा। हमने इलेक्ट्रिकल और फिटर ब्रांच के लिए बता रखा है डिटेल टॉपिक वाइज जो है सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न, तो आप जो है उसको फॉलोअप कर सकते हैं। प्लांट ऑपरेटर के लिए हमने जो है पेपर भी अपलोड कर रखा है, आप जो है उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे पहले पेपर में दोस्तों फिजिक्स से देख सकते हैं, मैथमेटिक्स से 20 क्वेश्चंस, साइंस से 20 क्वेश्चंस, जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चंस जो है पूछे जाएंगे। एडवांस टेस्ट के बेसिस पे जो यहाँ पे सिलेक्शन होगा, जिसमें 50 क्वेश्चंस आएंगे, दो घंटे का ये पेपर होगा दोस्तों, और एक क्वेश्चन जो है तीन मार्क्स का होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको मैं पेपर भी दे दूंगा और स्किल टेस्ट जो है इसका लास्ट स्टेज है, ये जो क्वालिफाइंग नेचर है, तो इसके रिगार्डिंग भी आपको हमारे चैनल में वीडियोज़ मिल जाएंगे। आप जो है हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर जो है स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग भी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। देन दोस्तों यहाँ पे जो है इनिशियली आपको यहाँ पे भी दो साल को ट्रेन रखा जा रहा है। तो पहले साल जो है दस हज़ार, दूसरे साल जो है आपको बारह हज़ार पाँच सौ जो है स्टाइपेंड मिलेगा। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपका जो बेसिक पे है दोस्तों यहाँ पे टेक्नीशियन बी के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ और अगर आप टेक्नीशियन सी में सेलेक्ट होते हो तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ। ये जो ट्रेनिंग होता है उस पर डिपेंड करेगा। आपका ट्रेनिंग अगर अच्छा होता है, आप ट्रेनिंग यहाँ पर जब ट्रेनिंग होती है दोस्तों तो आपको जो है इनके सिस्टम से रिलेटेड सब्जेक्ट जो है पढ़ाए जाते हैं, देन इंटरव्यू होता है और एग्ज़ाम भी होता है। तो उन सब में अगर आप नाइन्टी परसेंटेज सिक्योर करते हो तो आपको जो है टेक्नीशियन सी की पोस्ट मिलती है और आपका बेसिक पे जो है इंक्रीज़ कर जाता है। तो उसके रिगार्डिंग भी आप जो है तैयार रहना। अगर आप चाहते हो तो मैं उस पर ट्रेनिंग के लिए इसके रिगार्डिंग भी एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे कि कितना एप्लीकेशन फ़ी लिया गया है। तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है अगर उसकी बात किया जाए तो एप्लीकेशन फ़ी तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे जो है सौ रुपये का रखा गया है, एक सौ पचास रुपये जो है असिस्टेंट के लिए। देन दोस्तों अगली पोस्ट के बारे में बात करते हैं Work assistant के लिए। तो यहाँ Work assistant में दोस्तों यहाँ पे अगर बात करें बारह सीट है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कौन-कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आपके दसवीं पास के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अठारह से लेकर सत्ताईस साल जो है एज लिमिट यहाँ पे आई हुई है। देन दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आप देखोगे तो अठारह हज़ार सॉरी अठारह हज़ार जो है बेसिक पे है। इसके साथ साथ अगर बाकी चीज़ें मैं जोड़ दूँ तो यहाँ पे लगभग आपको पच्चीस हज़ार जो है सैलरी मिलती है। तो इसमें जो सिलेक्शन प्रोसीजर है दोस्तों, पहले स्टेज में जो है आपके जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो साइंस से देखिए बीस क्वेश्चंस, मैथमेटिक्स से बीस क्वेश्चंस और दस क्वेश्चन जो है जनरल अवेयरनेस से। इसके बाद जो है एडवांस टेस्ट होगा, एडवांस टेस्ट के बेसिस जो सिलेक्शन होगा, जिसमें दोस्तों साइंस से पंद्रह क्वेश्चन, मैथमेटिक्स से पंद्रह क्वेश्चन, दस क्वेश्चन जो है बेसिक इंग्लिश से, जनरल नॉलेज से दस क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछे जाएंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप जो है वहाँ से जाके फॉर्म को फिलअप कर सकते हो और या फिर आप इनकी वेबसाइट पर जाके फॉर्म को इजीली फिलअप कर सकते हो। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों जो भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में आई हुई है। तो एक बार दोस्तों मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पे आपको जो है हमारे चैनल में जो Diploma का जो कैट वन वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए जो है पूरा टॉपिक वाइज जो है सिलेबस का वीडियो ऑलरेडी अपलोड है, जो प्रीवियस ईयर में पूछ चुका हुआ है। Then दोस्तों ITI के लिए भी हमने जो है ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखा है इंपॉर्टेंट टॉपिक का, प्लांट ऑपरेटर का पेपर भी डिस्कस कर रखा है और स्किल टेस्ट के वीडियो भी आपको हमारे चैनल मिल जाएंगे। ये बार बार मैं दोस्तों कह रहा हूँ क्योंकि आपके कमेंट्स बहुत आते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों ये सारी सुविधाएँ जो है आपको हमारे चैनल में मिल जाएंगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए। हम जो आपको सबसे पहले हर एक वैकेंसीज़ का जो है इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो मेरे ख्याल से दोस्तों अगर इतनी हम मेहनत आप लोग करते हैं तो आप लोग का भी कुछ दायित्व बनता है दोस्तों, जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर नए वीडियो और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening. अगर आपके कोई डाउट्स हैं दोस्तों तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं, हम आपके डाउट को जो है पूरा क्लियर करने की कोशिश करेंगे और जितना हो सके दोस्तों आपकी हम मदद करने के लिए यहाँ पे तैयार हैं। तो आप जो है नए हैं चैनल में तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाकी अगर आप कोई पर्टिकुलर टॉपिक का वीडियो चाहते हैं, नंबर ऑफ़ कमेंट्स ज़्यादा रहेंगे तो हम जो है उसको वर्क करके आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है वहाँ से दे देंगे। इसके एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं दोस्तों। इसका जो एग्जामिनेशन पैटर्न तो आपने बता दिया हूँ एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में। तो इसका जो एग्जामिनेशन सेंटर है दोस्तों कर्नाटक में जो है मैसूरू जो है वहाँ पे जो है कराने की बात हो सकती है। अभी जब आएगा इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन आ चुका है उसे तो, लेकिन जनरली होता क्या है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे मैसूर में जो है इसका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। अगर आप इसको देखोगे तो यहाँ पे जो इसका एग्जामिनेशन पैटर्न है और जो सेंटर है वो जो है आपका यहीं मैसूर में ही लिया जाएगा, जैसा कि यहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों मैसूर यानी कि कर्नाटक में ही जो है इसका एग्जामिनेशन सेंटर होगा, उसमें भी मैसूर के आसपास के इलाके में जो है यहाँ पे एग्जामिनेशन कराने की बात चल रही है या फिर हो सकती है।